नमस्कार आप देख रहे हैं CMN News मैं हूँ आपके साथ कनीका तो चली शिरुबात करते हैं कुछ एहम खबरों के साथ शाबाद रामपुर मधुकर में स्थित एक ग्रामीन बैंक से अग्यात व्यक्तियों ने व्रिद्ध महिला के खाते से 40,000 रुपे की रकम उड़ाली शाबाद शेद्र के ग्राम मधुकर की रहने वाली केत की पत्नी स्वर्गय कैशो का प्रत्मा यूपी ग्रामीन बैंक की मधुकर शाखा में एक बचट खाता चल रहा है केत की सत्तर वर्षे व्रिद्ध महिला काफी गरीब है पूरा परवार अशिक्षित है किसी तरह बस परवार की रोटी रोजी चल रही है महनत मजदूर से गुजर बसर करती है केत की जब हीला जरूरत है तो बैंक में अपने पैसे निकालने गई तो मैनेजर द्वारा उन्हें जानकारी दी गई कि आपके खाते से पहले ही 10-10 हजार करके 40 हजार रुपे निकाले जा चुके है तो वहीं पुलिस को इसकी तहरीर दे दी गई है और पुलिस जात बिजट गई है आपने 40 हजार रुपे ये कब निकाले गए हैं? ये निकाले गए हैं 6 तारीक में और 23 तारीक में दद्दस राइद के अंतर से दो वार इत्वार का देने दोनों दिन इसकी शिकाल आपने बैंक में की इनकी है केत की ने और इसकी सिकाल धग्याए 4 यह कोई कोई सुनवाइब कि गई अज यह ये डेयें से एचा इसे सास से भी मिली है नो आप तरी दे दी आप तहरी दे दी क्या नहीं है दुमारा गेत की केत की कहा रहती हो